जो है गरीब है, लाचार है, जमीन जो है आज से नहीं है, उनके पिताजी भी इस जमीन को एक तरह से जोत रहे थे, खा रहे थे, उपयोग कर रहे थे। तीस वर्ष हो गया इस मामले का, ठीक है, आज से नहीं है। तो कहता है कि बारह साल से जिसका अवैध कब्जा है उसका क्या होगा? उसका जमीन हो जाएगा, वो मालिक बन जाएगा क्या? मामला अगर कोर्ट में है, कोर्ट में जज साहब जो है एक तरह से, अब ये जमीन कब से उपयोग किया जा रहा, तीस वर्ष हो गया है। अब तीस वर्ष के बाद जो है, जो पहले जमीन के मालिक थे वो इसको नहीं आए ढूंढने के लिए, या कुछ कारण रहा होगा, किसी को खाने पीने के लिए दे दिया गया होगा, या वो जो है उतने एक तरह से प्लॉट को या जानते भी नहीं होंगे, बहुत तरह के सवाल हो सकते हैं। लेकिन आज इस संपत्ति का जो उनके बेटे हैं, है ना, जब उनको जानकारी हुई, उनका जो है उनकी आ, एक तरह से उनको लगा कि ये प्रॉपर्टी तो मेरा है, मेरे पास इसका कागजात है, जब वो देख रहा है देख रहा है तो मामला जाकर कोर्ट में जाकर केस कर दे रहा है। किसके ऊपर? जो इसको कब्जा किया हुआ उसका होगा क्या? यानी वो व्यक्ति जो है बारह साल से जमीन पे कब्जा है तो उसका क्या होगा? उसको जमीन मिल जाएगा और इस जमीन पर जो है वो खेती होता है। देखें, जमीन सरकार भी देती है, किसको? गरीब आदमी को, जो लाचार आदमी है, जिसके पास उसके अलावा जीवन यापन करने के लिए जो है कुछ भी नहीं है, तो उसको सरकार राशन भी देती है। आपको पता होना चाहिए कि ठीक है, अगर उतनी जमीन से उसको नहीं हो रहा है तो वो खाएगा क्या? बहुत लोगों को आज जो है उससे फायदा है, ऐसा नहीं है। अभी लोगों के पास पहले क्या खाने पीने के लिए जो राशन है वो उनके लिए अब एक तरह से कभी हो सकता है कि उसको काम मिले, कभी नहीं मिले। अगर कोई व्यक्ति डेली कमाएगा, डेली खाएगा, तो उसके घर में अगर राशन नहीं रहेगा तो समझ सकते हैं कितनी बड़ी समस्या है देश में। तो इसीलिए लोगों को राशन मुहैया कराया गया गया ताकि लोगों को जो है एक तरह से एक आर्थिक मदद मिल सके और वो जो कमाए उसको बचा भी सके। तो देखिए, सरकार भी चाहती है कि जो व्यक्ति के पास जमीन नहीं है, भूमिहीन है, उससे जमीन ना छीना जाए, ठीक है, गरीब आदमी का जो है ना जमीन नहीं छीना जाए। लेकिन आप डिपेंड करता है कि कोई व्यक्ति है जिसके पास ऑलरेडी पहले से जमीन है और वो दादागिरी दिखा के अगर जमीन को जोत रहा है, ठीक है, और उसका फसल खा रहा है, जमीन नहीं छोड़ रहा, तो उसका क्या होगा, ये सवाल हो सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि कब्जा के केस में, अवैध कब्जा के केस में अलग-अलग फैसले हो सकते हैं। फैसला जो है, देखें, अवैध कब्जा करने वाले के ऊपर अगर संपत्ति का जो मालिक है, वो संपत्ति का मालिक अगर केस फाइल करेगा तो उसमें क्या होगा, नोटिस भेजा जाएगा, एक तरह से नोटिस आएगा, है ना। अब नोटिस नोटिस आपको मिल चुका है तो नोटिस का आपको क्या करना पड़ेगा, जवाब देना पड़ेगा। आप क्या जवाब देंगे? वो जो व्यक्ति कब्जा किया वो तो अपने जवाब जो है वकील के पास जाएंगे, वो देंगे कि ये जो है ये तीस साल से रह रहा है, इसके पिता भी इस जमीन का उपयोग कर रहे थे।
और उस समय जो है ये संपत्ति को बहुत सारे आरोप लगाए जा सकते हैं। देखें, आरोप सच भी हो सकता है, झूठे भी आरोप लगाए जा सकते हैं। ये भी कहा जा सकता है कि तीस साल पहले आपने जमीन बेच दिया और आज आप जमीन रजिस्ट्री नहीं कर रहे हैं। बहुत तरह के समस्या तरह से जो, लेकिन देखें ये सब आरोप साबित करना उतना आसान नहीं होता। तीस साल खरीदने वाले की भी तो गलती है, तीस साल पहले खरीदा और उसकी रजिस्ट्री नहीं हुई तो एक समय सीमा के अंतर जो है वो कोर्ट क्यों नहीं गया, बहुत तरह की बात है। या कहीं पर एफआईआर किया कि नहीं, किसी को शिकायत किया कि नहीं किया, ये मायने रखता है कि आप तीस साल तक जो है जमीन खरीद लिए और आप उपयोग कर रहे हैं और तीस साल तक जो है ना तो उसका सरकार को टैक्स जा रहा और ना जो है आप संपत्ति को रजिस्ट्री करवाएं, तो ये भी एक बड़ा समस्या उत्पन्न हो, ये भी इतना आसान नहीं होता। लेकिन जब यहाँ पर नोटिस भेजा जाएगा, आपका जो भी जवाब होगा, सामने वाले के पास जमीन का कागजात है और वो कागजात है और साथ में वो सरकार को टैक्स भी अभी तक देते आ रहा है, वो टैक्स पे कर रहा, मतलब वो जो लैंड का रेवेन्यू है वो दे रहा है सरकार को अभी तक। आपके पास जमीन का कोई प्रूफ नहीं है, आपके पास जो है सिर्फ यही दलील है कि आप उस जमीन को जो है एक तरह से उपयोग कर रहे हैं, उसके अलावा आपके पास कोई दस्तावेज मौजूद नहीं है। अब यहाँ पर आपका स्थिति भी जो है वो जाना समझा वो भी बेहद जरूरी होता है। आखिर आप क्या करते हैं, आपके पास और क्या प्रॉपर्टी है। अगर आप वर्चस्व के आधार पर उस संपत्ति को कब्जा किए हुए हैं, ठीक है, एक होता है वर्चस्व के आधार पर, एक होता है जीवन यापन करने का वो जरिया है, तो दोनों अलग चीजें हैं। लेकिन कानून कानून है। देखें, कानून कब्जाधारियों को भी अपना बात रखने का, अपना हक मांगने का अधिकार देता है। ऐसा नहीं है कि जो इसको जोत रहा है, कब्जा कर रहा है, उसको अधिकार नहीं मिला है कानून में। कानून में उसको भी अधिकार है। लेकिन अगर जो ये जमीन है, ये पूरी प्रॉपर्टी है, ठीक है, इसके कागजात आपके पास नहीं है, तो आप, कानून ये कहता है कि आप उसके मालिक नहीं हैं। उसका मालिक वही है, असली टाइटल एक तरह से वही कह होगा, उसी का होगा जिसके पास प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट होगा, ठीक है। और साथ में जो है इस पे जो अवैध अवैध कब्जा करने वाले हैं, गलत तरीके से कब्जा करने वाले हैं, हाँ, तो उस पे अगर आरोप लगा है तो हो सकता है कि आपका कब्जा खाली करने का भी आदेश दे दिया जाए।
अब इसमें बहुत सारे कंडीशन देखें, अगर कोई व्यक्ति आरोप लगाता है तो उसको आरोप को साबित करना पड़ता है और उसको जो है गवाह भी लेकर जाना पड़ेगा, ठीक है। और सबूत के तौर पे जो है एक तरह से सबूत भी पेश करना होगा, गवाह भी देना होगा। तो ये सभी जो है आपको देना होगा अपने, अपना पक्ष रखने के लिए। अब जो कब्जा किया है उसको भी गवाह देना पड़ेगा, जो केस किया है उसको भी गवाह देना पड़ेगा। अब ये तो डिपेंड करता है कोर्ट का जो आखिर में फैसला होगा, किसका क्या होगा, कब्जा का क्या होगा, ये तो कोर्ट के फैसले पर डिपेंड करता है। लेकिन अधिकांश जो फैसले, यानी जितना भी फैसला आता है ना, और सभी फैसले को देखा जाए कि आखिर जो जमीन कब्जा का मामला है तो कब्जा के मामला है तो कब्जा के मामले में किसके पक्ष में ज़्यादा फैसला हुआ, तो वो है संपत्ति का जो है मालिक, संपत्ति का जो मालिक है, है ना, संपत्ति के का जिसके पास कागजात है, है ना, जिसके पास जो मालिक होगा उसी के पास कागजात होगा, तो उसके पक्ष में अगर फैसला देखा जाए तो अधिक फैसले उसके पक्ष में हुए, मतलब जो प्रॉपर्टी है वो मालिक को जो है वापस मिला है अगर वो उसकी संपत्ति है तो। बहुत लोग क्या करते हैं, फर्जीवाड़ा, यानी फर्जी तरीके से कागज भी बना लेते हैं, ऐसा भी करते हैं, फर्जीवाड़ा करना। अब यानी इसका जो कागज है वो जाली कागज बना लिया या कोई डॉक्यूमेंट बना के म्यूटेशन करवा लिया, ठीक है, म्यूटेशन भी करवा लेता है। और यहाँ पर एक बार फैसले में साफ साफ सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया था, वो उसको भी हम आप बताएं, आप देख सकते हैं प्रीवियस में कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा साफ साफ कहा गया था कि देखें म्यूटेशन और दाखिल खारिज करा आप ये सोच रहे हैं कि प्रॉपर्टी के मालिक बन गए, तो ये संभव नहीं है। यानी सिर्फ म्यूटेशन और सिर्फ दाखिल खारिज जो है आधार बताकर आप प्रॉपर्टी के मालिक नहीं बन सकते। यानी ऐसा सुप्रीम कोर्ट का साफ साफ कहना था। मतलब बहुत लोग क्या करते थे, क्या करते थे पहले, ठीक है, वो जेन्युइन तरीके से ही क्या किए, जमीन को खरीदे, ठीक है, जमीन खरीदे और उसके बाद यानी, यानी खरीदने के बाद उसका एक तरह से रजिस्ट्रेशन ना करा के, रजिस्ट्री ना करा के उसका म्यूटेशन किसी तरह से करवा लिया। बहुत लोग ऐसा भी किए, मतलब वो जेन्युइन पैसा लगाए हैं, फिर भी आज जो है कानूनी तौर पे अगर देखा जाए तो उसका अधिकार नहीं है। अगर आप खरीदे हैं तो आपको रजिस्ट्री करानी होगी, आपको लैंड का रजिस्ट्रेशन कराना होगा। अगर आप नहीं कराए हैं तो आप सिर्फ म्यूटेशन और दाखिल खारिज के आधार पे अपना पूरा राइट बता रहे हैं तो ये गलत है, इसका मान्यता नहीं होगा, ये पॉसिबल नहीं है।
तो अगर आप भी कब्जा संबंधित जो समस्या से जूझ रहे हैं, आपकी जमीन है, कोई और कब्जा करके बैठा हुआ है, गलत तरीके से कागज भी बना लिया है, तो अब आपको जो है अगर आप चाहते हैं कि उसमें अपने प्रॉपर्टी को हासिल करना, मान लेते हैं अब किसी की 40 लाख की प्रॉपर्टी है, तो कोर्ट में जब आपका मामला जाएगा तो आप समझ सकते हैं जो कानूनी प्रक्रिया खर्च तो उसमें भी होता है, तो कम से कम 1 लाख रुपया आप रख सकते हैं, खर्च तो होगा ही। आप वकील को फीस देंगे, कागजात जो है कोर्ट फीस होगा, तो कोर्ट फीस वगैरह ज़्यादा नहीं होता, लेकिन आपका वकील का जो प्रक्रिया होगा मतलब एक मैक्सिमम आपको बता दिए, हो सकता है कि उससे कम में भी हो जाए, 10,000 में हो जाए, 15-20 हज़ार में हो जाए। तो अगर मान लेते हैं प्रॉपर्टी हासिल अपना करना चाहते हैं तो आपको कोर्ट में केस, आप कब्जा का विवाद है, आप तो मारपीट करने में अगर सक्षम नहीं है तो बिल्कुल कोर्ट का आदेश लीजिए और प्रशा-, और प्रशासन के द्वारा जो है आपको कब्जा दिलाया जाएगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो।